मरते दम तक नहीं होगा कमरदर्द और खुटनों का दर्द कभी नहीं होगी सुगर कोलोस्ट्रोल और दिल की विमारियां मोटापा और खून की कमी होगी बिलकुल जड़ से दूर नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस विडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे दोस्तों इस नुस्खे का सेवन यदि आप हर रोज करेंगे तो दोस्तों आपको इसके चमतकारी नतीजे दिखाई देंगे दोस्तों लाखों रुपे की दवाईयां भी इस नुस्खे के आगे फैल हैं यानि लाखों रुपे की दवाईयां जितना काम करेंगे उतना ही काम ये नुस्खा भी करेगा और इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिरफ तीन ओस्तियों की जरूरत पड़ेगी और ये तीनों ही सामगरी आपको अपने घर पर मिल जाएगी। दोस्तो इस नुस्खे को बना कर खाने से आपका कमर का दर्द, जोडों का दर्द, घुटनों का दर्द, बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएगा। यानि आपको कभी दर्द की कोई समस्या नहीं होगी। आपके सरीर की हडियां वजर के समान मजबोत बन जाएगी। और आपको हडियों से जुड़ा किसी भी परकार का दर्द नहीं होगा। दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आप डाइबटी जैसी बिमारी को कंट्रोल में रख पाएगे। इस डाइबटीज की बिमारी के जो कॉंपलिकेशन हैं उन सब से बचे रहेंगे। दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपके सरीर में खून की कमी का इलाज हो जाएगा। आपको एनिमिया की समस्या नहीं होगी। आपके सरीर का खून साफ होगा, सुध होगा, जिससे की आपके चहरे पर नया गलोवा जाएगा। क्योंकि ये खून की गंदगी के कान भी हमारे चहरे की सुंदरता बिगड जाती है। और जब आपके सरीर का खून साफ होगा, तब आपका चहरा चमक जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से कोलोस्टोल और दिल की विमारियां आपके आसपास भे नहीं आएंगे क्योंकि ये बैर कोलोस्टोल को दूर करेगा, अच्छे कोलोस्टोल की मातरा को बढ़ाएगा जिससे कि आपको हार्ट ब्लोकेस या दिल की विमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा आप इस हार्ट डेक जैसी विमारी से बचे रहेंगे, इतना कारगर है ये नुस्खा और दोस्टो ये नुस्खा मुटापी को भी कम करने का काम करता है, आपके पीट की चरवी को मखन की तरहें पिंगलाने का काम करता है इतना चमतकारी है इस नुस्खे का सेवन और दोस्तो ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो हम तीन कारगर ओस्तियों का तीन कारगर सामगरी का परियोग कर रहे हैं वो सामगरी बहुत अधे के चमतकारी है दोस्तो पहली जो इसके लिए आपको सामगरी चाहिए, वहत चाहिए, अलसी के बीज, दोस्तो अलसी के बीजों के फाइदे हम बहुत जानते हैं, दोस्तो ये ओमेगा थ्री फैट के एचड से भरपूर होते हैं, जो हमें दिल की बीमारियों और कोलोस्टोल जैसे बीमारियो से बचा करकते हैं खून की कमी और हड़ियों की कमजोरी को दूर करते हैं यानि हमारे सरीर के लिए अलसी के वीजों का बहुत सारे फाइदे हैं दूसरी जो इसके लिए समगरी है वो है दोस्तो जीरा कूमिन सील्ड दोस्तो चाहे मुटादे को कम करना हो कॉलोस्टोल को बैल वो है दोस्तो अजवायन, दोस्तो अजवायन को मुटापे का इलाज करने के लिए बहुत अधिक कारगर ओस्ती माना जाता है, दोस्तो आयुरुवेद में अजवायन के बहुत सारे फाइदे बताएगे हैं, और एलोपिथी में भी बहुत सारी दवाईयों को बनाने के लिए इस अजवायन का परियोग होता है तो चले दोस्तों, आपको बताते हैं कि इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको इनकी कितनी मातरा लेनी है दोस्तो, मैं आपको संकेतिक बताऊँ गए यहनि आप यहीँदि इसको अधिक मातरा में बनाना चाहें तो इसी रेसों में आप इसको बढ़ा सकते हैं जैसे आपने अलसी के बीज लेने हैं तीन चम्मच, दो चम्मच जीरा और दो चम्मच अजवा है यनि आप इनी रेसों में यदि आप इस नुस्खे को बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं जिसे 75 गरम, 80 के बीज, 50 गरम, 0, 50 गरम, इसी रेशों में आप इसको कितनी भी मातरा में बना सकते हैं। और दोस्तो इन तीनों को आपने हलका सा गरम सेख लेना हैं, जिससे कि ये अच्छी त्रहें से प्रोपर हो जाएं। अब इनको सेख कर, इनको पीस कर इनका चून तयार कर लें। अब चून नहीं लेना चाहते तो ऐसे भी इनका सेवन कर सकते हैं। दोस्तो अब आपने इनके एक चमच का सेवन हर रोज सुबे खाली पेट करना है। और दोस्तो यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके पेट की चरवी मक्खन की तरह हैं पिंगल जाएगी। दोस्तो आपका सरीर निरोगी बन जाएगा। घुटनों और जोणों के दर्द या कमर दर्द का आपको कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। सुगर कोलोस्टोल दिल की बीमारियों से बज़े रहेंगे खून की कमी कभी इलाज हो जाएगा। तो दोस्तो देख इस बात की है। आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रियोग करें। और आपने सिरी को बहुत सारी बीमारियों से बचा लें। अपने सिरी की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती को बढ़ा दें जिससे कि आप आप बहुत त्रहे की बीमारियों से बचे रहें।